नमस्कार मैं हूँ विदिशा शांधिल्या और आप सब देख रहे हैं समाचार एक्सप्रेस हरियाना में 20 दिन की छुटियों के बाद एक बार फिर से सभी प्राइवेट और सरकारी स्कूल खुलने जा रहे हैं आपको बता दें कि पहले स्कूल खुलने पर कोरोना के केस बढ़ गए थे जिसके चलते स्कूल बंद किये गए थे अब स्कूल 14 दिसंबर से खुलेंगे और 10 वी मा बार वी के विद्यार्थी ही बुलाए जाएंगे इसके लिए भी अभिभावकों के अनुमतिय अनिवार्य होगी वही कोरोना नियमों का सभी स्कूलों को सक्ती से पालन करना होगा आठवी तक के स्कूल अगले आदेशों तक बंद ही रहेंगे नोवी और ग्यारवी की कक्षाए भी नहीं लगेंगी शिक्षा मंत्री कमरपाल गुजर के अधिक्षता में उच्चस्तरिय बैठक में ये फैसला लिया गया जिसे जारी भी कर दिया गया है कोरोना नियमों का पालन करने संबंदी निर्देश भी शिक्षा विभाग को दे दिये गए हैं आधेशों के अनुसार स्कूलों को आठ डिसंबर को जारी स्वास्थे विभाग की अडवाईजरी का पालन सुनिष्चत करना होगा स्कूल परिसर को पूरी तरह सैनिटाइज कराना होगा कक्षाओं में सोशल डिस्टेंसिंग सुनिष्चत करनी होगी स्कूल आने वाले सभी शिक्षकों वा विद्यार्थियों की स्क्रीनिंग करनी होगी शिक्षकों में विद्यार्थियों के कोरोना टेस्ट की विवस्था स्वास्ते विभाग के स्थानी अफसरों के साथ मिलकर करनी होगी नेगटिव रिपोर्ट वाले छात्रों को ही स्कूल आने की अनुमती दें आपको यहां बता दें कि गत दो नवेंबर से स्कूलों को खोल दिया गया था लेकिन कई जिलों में बड़ी संख्या में छात्र कोरोना पॉजिटिव मिले इसलिए सरकार ने 20 से 30 नवेंबर तक सभी स्कूल बंद कर दिये थे इसके बार फिर समिक्षा हुई और स्कूलों को 10 दिसमबर तक बंद करने का निर्ने लिया गया अब 14 दिसमबर से स्कूलों को खोलने पर सहमती बनी है मैतान बंद कर दोलों को तक जोर समय much बंद करे जार बंद कर दोलों झारे सान इसलिए साइल quierे टीसमबर से tau sectorिछ घडसे जारीड़ में ईह कि आए रऴ। झालों कर दोलों को और सकूलों को फन i में चामालों को यिăng सकूलों को खास्या आच्डान आच् इसलिए झाल झाल ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइज, शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वाल ग्राम में लाइज, लुपर ग्राइज, आज तर्थ बेल आइकने शायं पर चैनल झाल झाल